पिछले काफी वक्त से बॉलिवुड एक्टर रन्बीर कपूर और आलिया भट के अफेर की खबरे आ रही हैं। दोनों को अब एक दूसरे को डेट करते हुए काफी वक्त भी हो चुका है। चाहे बॉलिवुड फंक्शन हो या फिर शादी दोनों अक्सर एक साथ स्पॉट किये जाते हैं। रिपोर्ट तो यहां तक थी कि अगर पिछले साल कोरोना नहीं फैला होता तो आज शायद दोनों शादी भी कर चुके होते। अब अपने भाई रनमीर की होने वाली वाईव को लेकर उनकी बहन रिदिमा कपूर ने खुलासा किया है। और अपनी मा नीतू कपूर के बारे में भी कुछ इंट्रस्टिंग बाते हाल ही में दिये अपने एक इंटिव्यू में बताई हैं। याहू लाइफस्टाइल से बात करते हुए रिदिमा ने बताया कि नीतू अपनी बहु के साथ रानी की तरह व्यभार करेंगी। उन्होंने कहा मा एक बढ़िया सास बनेंगी और वो बहु को सब कुछ देंगी उनसे कुछ भी उमीद नहीं करेंगी। वो दखल देने वाली सास में से नहीं होंगी और अपनी स्पेस की इंपोटेंस समझती हैं। इसलिए दूसरे को भी स्पेस देंगी। रधिमा ने आगे कहा कि उनकी मा नीतू अपनी बहु को बिगार देंगी क्योंकि वो उन पर बहुत सारा प्यार बरसाएंगी। पूरा सम्मान देंगी और खूब खयाल भी रखेंगी। अपनी बात में रधिमा ने आलिया भट का नाम तो नहीं लिया लेकिन सभी जानते हैं कि रन्बीर की फैमली को आलिया बहुत पसंद है। ऐसे में ये कहना गलत भी नहीं होगा कि अगर आलिया कपूर परिवार की बहु बनती हैं तो नीतू उन्हें रानी की तरह रखेंगी। वैसे भी नीतू कपूर और आलिया एक दूसरे को काफी पसंद करते हैं, दोनों काफी क्लोज हैं और कई बार दोनों साथ में टाइम स्पेंड करते हुए भी दिख जाते हैं। पिछले हफते नीतू के 63 जन दिन पर आलिया ने उन्हें विश करते हुए एक पोस्ट शेयर की थी। वहीं दूसरी तरफ नीतू कपूर ने भी इंसग्राम पर एक फोटो शेयर की थी, जिसमें नीतू सिंग, रनबीर कपूर और उनकी बहन रिधिमा तो थी ही साथ में आल ही लिया है और हो सकता है ये पोस्ट आलिया को वहू मानने का उनकी तरफ से दिया गया एक हिंट हो। वहीं आलिया और रनबीर के वर्क फ्रेंट की बात करें तो बहुत जल्द आलिया अब संजे लीला बंसाली के फिल्म गंगु बाई कठिया वारी में नजर आने वाली है वही रनबीर कपूर के वर्क फ्रेंट की बात करें तो उनके अपकमिंग प्रोजेक्स में ब्रहमास्त के अलावा शमशेरा और एनिमल भी हैं। बतादे कि रनबीर और आलिया के फैन्स उनकी अपकमिंग फिल्म ब्रहमास्त का बेसबरी से इंतिजार करते हैं। इस फिल्म